हेलो फ्रेंट्स वेलकॉम तो माई टूट चानल अभी स्टेजिन एंटिफाइज दोस्तों आज के क्लास में हम आपको पढ़ाने वाले हैं घता को करनी का इंपोर्टेंट टॉपिक है एक वीडियो में हम आपको बताए थे कि जब इस टाइप के प्रशनाप के बनेगे जैसे अब इसके फेक्टरब नहीं करपाइगे बताएंगे तो जब फेक्टर नहीं होपाएगा तो इचली वीडियो में हम ऐसे प्रश्ण को गिये थे जिनका फेक्टर हो गया था जैसे 12 हो था 110 था 56 था तो ऐसे प्रश्ण को हम लगा ले रहे थे अब देखिए जिसका फेक्टर नहीं होगा तो हम कैसे लगाएंगे तो इसके लिए सबसे पहले आपको एक हम फार्मूला बता रहें फार्मूला आपको याद हो जाएगा फार्मूला भी रटना नहीं है तो ऐसे करेंगे देखिए कंड़ी में four a फ्लस one और इस कंड़ी के बाहर प्लस वन करेंगे, अब बटे में दो करेंगे, यह छोटा सा फार्मूला, प्यारा सा फार्मूला है, और बहुत कठी नहीं है, आप ऐसे याद कर लेंगे, करने में 4A प्लस वन, करने से थोड़ा सा बाहर, प्लस वन लगाएंगे, क्योंकि यहाँ पर प्लस है, यहाँ पर प् 60 कितना होगा 174 68 68 में एक जोड़ेंगे तो ब्रेकेट में आपका 69 प्लस वन प्रटे टू जी आपका हैंचर हो गया यह आपका हैंचर हो गया अब यहां पर एक चीज़ आपको ध्यान रखना है ध्यान रखें कि अंडरूट 69 अब इसका हमको बर्गमूल करना है तो बनाकर मे सब्सक्राइट का एक वीडियो में अप्लोड किया हूँ यह नान फर्फेक्ट इसक्वार रूट कैसे निकाला जाता है किसी भी नंबर का बहुत ही असान तरीके से आप उसको निकाल सकते हैं जैसे बर्गमूल अगर आपको करनी में 5 का बर्गमूल निकालना है करनी में 11 क 25 का बर्गमूल निकालना है आपको 13 का बारन निकालना है तो आप बहुत आसान तरीके से वहार पर इसको निकाल लेंगे इस प्रस्डिका जो एंसर आपका बनेगा देखिए करणी में 69 प्लस 1 बटे 2 दूसरे प्रसन में क्या करेंगे करणी में 3 प्लस करणी में 3 प्लस करणी में 3 प्लस डाट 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 वैलू कहां तक है अनन तक है इस प्रसन को कैसे लगाएंगे आप रहेंगे तीन के भी फेक्टर नहीं हो पाएंगे बिल्कुल नहीं ह तुक माल लेते हैं गितीन और एक का अगर आफ हेक्टर भी करते हैं तो किया तीन और एक का अंतरा पा रहे नहीं पा तो इस प्रस्न को कैसे लगाएंगे ध्यान रखेगा फार्मूला आपको याद है फोर ए प्लस वन बटे तू अब इसमें आपको बैलू तो एक जगह कितना रिखेंगे 3 अप प्लस 1 अप प्लस प्रसन को मिली है लेकिन सोचिए अगर प्रसन में माइनस दिया हो तब क्या करेंगे अगर माइनस दिया है तो हम क्या करेंगे अगर स्टूररे में मैने सी तुरस Shortly को कैसे kalkarl aid देखें दूसरा प्रसन आम आपको यहीं करा देरे हैं दूसरे टाइपटा करने में 13- 13-13- माइनश डढ डाड़ इन्फायर इस प्रसन को देखें इस फ्रसन को थोड़ा सा उससे उलग है हम इसमें क्या कर दिए माइनस लगा mehrere ओपर सभी प्रशन में क्या था प्रस था तो माइनस वाले प्रस्ण को कैसे लगांगे इसके लिए भी एक फार्मूला है फार्मूला को याद रखेंगे देखे ....坐garई में four a फ्लस one अब देखिए यहां माइनस है तो इहां Large माइनस वन करेंगे बटे टू करेंगे बहुत इंपोर्टेंट ए फार्मूला या करेंगे जिनका फेक्टर नहीं हो पाएगा तो उन प्रसुन को कैसे सॉल करेंगे तो इस फार्मूले के माध्यम से अब देखिए इसमें क्या करना है आपको करनी में फोर एक जगा कितना यह अब यह सरो गया करणी में तीपन माइनस वन वन बटे दो तो दोनों प्रस Düks रहेएं बताएं दोनों प्रस्था आप समझ गया ही कि नहीं बहुत असान तरीके से समझ गहें नहीं हो पाएगा उसको हम फार्मूलिय से सॉल कर लेंगे फार्मूला बहुत असान है अगर आपके प्रस्ण में प्लस रहेगा तो फार्मूला याद करेंगे करणी में 4A प्लस वन अब करणी से थोड़ा बाहर प्लस वन बटे टू करेंगे दूसरे में देखिए माइनस रहेगा तो क्या करेंगे करणी में 4A प्लस वन माइनस वन बटे में टू यह दूसरे फार्मूला है तो दोनों प्रस्ण आप बहुत असान तरीके से मुझे उमीद है कि इन दोनों प्रस्णों में आप कोई mistake नहीं करेंगे और नहीं आपको बहुत difficult लग रहा होगा बहुत असाने आप इसे solve कर देंगे तो उमीद करते हैं हमारे दोनों टाइप के प्रस्ण को आप बहुत अच्छे तरीके से समझ गये होंगे और आप practice करिएगा आपके प्रस्ण जरूर मिलेंगे अगर यहाँ पर अ ऐसे प्रस्ण में अगर पूछता है अंडरूर तीरपन का बर्मूल कितना होगा तो आप वहाँ से बहुत असान तरीके से find कर सकते हैं तो उमीद करते हैं दोनों प्रस्ण आप समझ गये होंगे तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जै हिंद जै भारत धन्य आप लाद